हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हम सबके यूट्यूब चैनल RS NOTES पर, और आशा करता हूं दोस्तों आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों JPSC AE का एग्जाम आपने अगर दिया है तो ये वीडियो जो है आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। दोस्तों इस वीडियो में आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी आपकी JPSC AE के लिए कैटेगरी वाइज आपको बताई जाएगी। दोस्तों हर एक चीज़ आपको इसमें समझाई जाएगी, किस प्रकार का आपका प्री का एग्जाम हुआ था, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, एग्जाम प्रोसेस आपका क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से आगे होगा, हर जानकारी आपको दी जाएगी। दोस्तों पेपर का स्तर किस प्रकार का आया हुआ था उसके आधार पर जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपकी कैटेगरी वाइज क्या रहने वाली है, इस विषय में जानकारी आपको देंगे। तो एक भी जानकारी जो आप मिस मत कीजिएगा, वीडियो शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। JPSC AE रिक्रूटमेंट 2021 और हम देख लेते हैं। रजिस्ट्रेशन डेट जो थी वो आपकी 15 अक्टूबर 2019 से लेकर के 11 नवंबर 2019 तक थी। प्री का एग्जाम आपका कंप्लीट हो चुका था। जिन्होंने प्री का एग्जाम में पास कर लिया है उन्होंने मेन का एग्जाम देना था, मेन आपका कंप्लीट हो चुका है। बाईस अक्टूबर से लेकर के 24 अक्टूबर तक आपका एग्जाम कंप्लीट हुआ है दोस्तों, और आशा करता हूं कि आपका अच्छे से संपन्न ये हुआ होगा। सैलरी जो थी न्यूनतम आपकी तिरानवे सौ इसमें निर्धारित की गई थी और चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये इसमें आपकी अधिकतम वेज पर मंथ निर्धारित की गई थी। वैकेंसी जो थी वो छः सौ सैंतीस वैकेंसीज आपके लिए पोस्ट निर्धारित कर रखी थी और एलिजिबिलिटी जो मांगी गई थी आपके लिए बीई सिविल या मैकेनिकल के लिए दोनों के लिए जो है ये एलिजिबिलिटी आपके लिए मांगी गई थी दोस्तों। तो पोस्ट वाइज इसमें वैकेंसी कितनी थी आपकी टोटल उसमें देख लेते हैं। तो नेम नेम ऑफ पोस्ट जो है engineering discipline, number of vacancies आपके यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट अगर आपकी पोस्ट है और सिविल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन है तो नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी दो सौ अठासी थी। वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के पोस्ट के लिए सिविल इंजीनियरिंग के लिए दो सौ अठासी वैकेंसीज थी। Drinking water and sanitation department के लिए सिविल इंजीनियरिंग के लिए छब्बीस वैकेंसीज थी। वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए चौरासी पोस्टें निर्धारित की गई थी। Drinking water and sanitation department के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए ग्यारह वैकेंसीज इसमें निर्धारित की गई थी दोस्तों। अब हम देख लेते हैं आपकी एज लिमिट और एज रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज आपको किस प्रकार से इसमें दी गई थी, कितनी निर्धारित की गई थी। तो age eligibility criteria for JPSC AE recruitment के लिए जो है आपकी ये एज जो है एक अगस्त 2019 तक ये कंप्लीट होनी थी, कम से कम आपकी इक्कीस साल होनी थी और अधिकतम आपकी ये पैंतीस वर्ष हो सकती थी। तो इसमें एज रिलैक्सेशन भी दे रखी थी, तो वो क्या थी वो देख लेते हैं। कैटेगरी की तरफ एज रिलैक्सेशन है, ओबीसी अगर आपकी कैटेगरी हो तो आपको दो साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया था। वोमेन के लिए, महिला अभ्यर्थियों के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया था। एस सी एस टी अभ्यर्थियों के लिए जो है पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया था। Jharkhand government employees with three years of service अगर आपको हो चुकी है तो आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया था। PWD person with disability अभ्यर्थियों के लिए जो है दस साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया था और एक्स सर्विसमैन के लिए जो है पाँच साल का इसमें एज रिलैक्सेशन दिया गया था दोस्तों। ये थी आपकी एज रिलैक्सेशन और एज लिमिट। अब आप देखते हैं कि JPSC AE selection process आपका किस प्रकार से आगे रहने वाला है। तो JPSC AE selection process इसमें तीन चरण आपको दिए गए हैं दोस्तों। पहला होगा प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन जो आपका हो चुका है, मेंस एग्जामिनेशन जो आपका अभी भी हाल ही में कंप्लीट हुआ है। आगे होगा पर्सनैलिटी टेस्ट जिसमें आधार पर आपके जो है फाइनल कट ऑफ बनेंगे उसके आधार पर आपका चयन किया जाएगा। तो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन पैटर्न जो था आपका वो पेपर वन और पेपर टू में ये बांटा गया था, जिसमें पेपर वन जो था जनरल अवेयरनेस का था, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन सौ थे, नंबर ऑफ मार्क्स सौ थे, ड्यूरेशन आप समय आपको दिया गया था दो घंटा। पेपर टू जो था आपका सिविल मैकेनिकल सब्जेक्ट से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे गए थे, सौ प्रश्न पूछे गए थे, नंबर ऑफ मार्क्स दो सौ थे, ड्यूरेशन समय आपको दिया गया था दो घंटा, इसमें समय दिया गया था। तो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हम देख लेते हैं। The preliminary examination is conducted by two papers, दो पेपर होने थे आपके हुए हैं। दो टोटल नंबर ऑफ मार्क्स जो थे आपको पेपर वन के लिए सौ निर्धारित किए गए थे। एवरी क्वेश्चन के लिए जो आपका एक मार्क निर्धारित किया गया था पेपर वन में। The total number of marks allotted by for paper two is two hundred. Every question carries two marks in paper two. Paper one में एक क्वेश्चन एक मार्क का था, पेपर टू में एक प्रश्न जो है दो मार्क का था दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा। अब हम आते हैं mains examination pattern JPSC AE selection process civil के लिए आपका क्या पैटर्न रहने वाला है दोस्तों। तो किस प्रकार से पेपर आया हुआ था आपका mains examination pattern JPSC AE selection process civil के लिए। तो सब्जेक्ट है एक तरफ, ड्यूरेशन समय दिया गया है और मैक्सिमम मार्क्स दिए गए। सेक्शन वन जो था आपका ऑब्जेक्टिव पेपर इसमें आया हुआ था, इसमें प्रश्न जो थे वो इस प्रकार से पूछे गए थे दोस्तों। जनरल एबिलिटी का टेस्ट जो था आपका वो paper A part A part B में बांटा गया था, इसमें पार्ट ए में जनरल इंग्लिश थी, पार्ट बी में जनरल स्टडीज थी, इसमें दो घंटा समय दिया गया था और 200 मार्क्स आपका पेपर हुआ था। सिविल इंजीनियरिंग पेपर वन जो था आपका दो घंटा समय दिया गया था और 200 मार्क्स आपके इसमें निर्धारित किए गए थे। सिविल इंजीनियरिंग पेपर टू के लिए जो है दो घंटा समय दिया गया था, 200 मार्क्स ये आपके इसमें निर्धारित किए गए थे। अब हम आते हैं सेक्शन टू कन्वेंशनल पेपर में, जिसमें सिविल इंजीनियरिंग पेपर वन के लिए तीन घंटा आपको समय दिया गया था, 200 नंबर आपका इसमें निर्धारित किए गए थे। सिविल इंजीनियरिंग पेपर टू के लिए जो है तीन घंटा समय दिया गया था, दो सौ मिनट दो सौ मार्क्स आपका ये पेपर निर्धारित किया गया था दोस्तों। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हम देख लेते हैं। तो students qualified in the preliminary are allowed to attend mains examination, जो प्री को क्लियर कर लेंगे वो मेंस एग्जाम दे पाएंगे। तो टोटल मार्क्स जो थे वो मेंस के लिए वो एक हज़ार निर्धारित किए गए थे। तो mains examination contains two section, जो मेंस है उसमें दो भाग हैं, जिसमें एक सब्जेक्टिव है एक दूसरा ऑब्जेक्टिव है, यानी एक ऑब्जेक्टिव एक सब्जेक्टिव है, ठीक है। The conventional paper should be answered only in English, जो पेपर जो था आपका इंग्लिश में भी आपको उत्तर देने थे। Paper will be set in English language. अब हम आते हैं मैकेनिकल पैटर्न आपका किस प्रकार से निर्धारित किया गया था। Mains examination pattern JPSC AE selection process mechanical के लिए। तो सब्जेक्ट जो है आपका सेक्शन वन है, ऑब्जेक्टिव पेपर, समय दिया गया था और मैक्सिमम मार्क्स दिए गए हैं। जनरल एबिलिटी आपका पेपर सेक्शन वन है, part A, part B, general English, general studies, जिसमें दो घंटा आपको समय दिया गया था और मैक्सिमम आपके दो सौ निर्धारित किए गए थे नंबर दोस्तों। मैकेनिकल इंजीनियरिंग पेपर वन के लिए दो घंटा समय दिया गया था, दो सौ मार्क्स आपके इसमें थे। Mechanical engineering part paper two के लिए जो है दो घंटा समय दिया गया था, दो सौ मार्क्स आपके इसमें थे। सेक्शन टू के लिए जो कन्वेंशनल पेपर जो था आपका mechanical engineering paper part one paper one के लिए तीन घंटा समय दिया गया था, दो सौ मार्क्स आपके इसमें निर्धारित किए गए थे। मैकेनिकल इंजीनियरिंग पेपर टू के लिए जो है तीन घंटा समय दिया गया था, दो सौ मार्क्स आपके इसमें निर्धारित किए गए थे दोस्तों। हम आते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं, जो कि जो भी अभ्यर्थी प्री को क्लियर कर लेंगे उन्होंने एग्जाम मेन एग्जामिनेशन देना है। टोटल नंबर जो है मेन एग्जाम के लिए एक हज़ार निर्धारित किए गए थे। Mains examination contains two section, जिसमें एक ऑब्जेक्टिव पार्ट है, एक कन्वेंशनल पार्ट है। Conventional paper should be answered in English, जो कन्वेंशनल पेपर जो है आपका इंग्लिश में दिया जाना था। Paper will be set in English language, जो आपका कन्वेंशनल पार्ट है। ठीक है, अब हम आते हैं पर्सनैलिटी टेस्ट में किस प्रकार की है प्रक्रिया रहने वाली, वो देख लेते हैं दोस्तों। तो personality test JPSC AE recruitment, the candidates who are qualified in the mains examination are called for the personality test, यानी कि जो प्री मेंस क्लियर कर लेंगे उनको पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। पर्सनैलिटी टेस्ट जो होगा उसमें 200 मार्क्स आपके दिए गए जाएंगे। In the personality test the authorities keep special interest in the candidates initiative, leadership, intellectuality, mental and physical energy, curiosity, the integrity of character and other social activities आपकी इसमें निर्धारित की जाएंगी। हम देख लेते हैं दोस्तों पेपर का जो स्तर आया हुआ था आपका, जो हाल ही में मेंस का पेपर है वो किस प्रकार का आया हुआ था दोस्तों। बहुत से अभ्यर्थियों द्वारा हमने चर्चा की, उसके आधार पर निष्कर्ष निकाला गया है कि आपका पेपर का स्तर किस प्रकार का आया हुआ था। तो पेपर का स्तर जो है वो सैंतीस प्रतिशत जो तक जो था आपका वो आसान स्तर का पेपर आया हुआ था, जिसको आप आसानी से कर सकते थे। चालीस प्रतिशत जो पेपर था आपका मीडियम यानी मध्यम स्तर का पेपर आया हुआ था। तीस प्रतिशत जो पेपर था आपका हार्ड यानी कठोर स्तर का पेपर आया हुआ था। निष्कर्ष तौर पर हम कह सकते हैं और पेपर जो था आपका वो मीडियम लेवल का था। ठीक है, ये था दोस्तों आपका पेपर का स्तर। उसके आधार पर आपकी category wise expected cut off क्या रहने वाली है ओवरऑल हम आपको बता दे रहे हैं दोस्तों। एक तरफ आपकी कैटेगरी नेम है, एक तरफ आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। दोस्तों ये बात है मेंस की, अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, तो आपका सिलेक्शन श्योर है दोस्तों, आपको पर्सनैलिटी टेस्ट यानी अगले चरण के लिए बुला लिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपकी कैटेगरी है जनरल, अगर आप जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थी और आपके न्यूनतम मार्क्स भरने पचहत्तर प्रतिशत तक टोटल मार्क्स के, तो आपका सिलेक्शन श्योर है दोस्तों, आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता है। अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी है, अगर आप ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस के अभ्यर्थी और आपके न्यूनतम मार्क्स भरने सत्तर प्रतिशत तक, तो आपका सिलेक्शन बिल्कुल श्योर है, आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आपकी category S C scheduled caste के अगर आप अभ्यर्थी अनुसूचित जनजाति के, अनुसूचित जाति के अगर आप अभ्यर्थी हो तो पैंसठ प्रतिशत तक अगर आपके मार्क्स निम्नतम बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन श्योर है। अगर आपकी category S T schedule tribe अगर आपकी श्रेणी है, अनुसूचित जनजाति अगर आपकी श्रेणी है और आपके निम्नतम मार्क्स बन रहे हैं साठ प्रतिशत तक, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है दोस्तों। और अगर आपकी श्रेणी PH है, फिजिकली हैंडीकैप्ड श्रेणी के अंतर्गत आप अगर आप आते हैं तो आपका अगर आपके निम्नतम मार्क्स बने पचपन प्रतिशत तक तो आपका सिलेक्शन वन हंड्रेड परसेंट श्योर है दोस्तों, आपको अगले चरण के लिए बुला लिया जाएगा। गारंटीड यही कट ऑफ आपकी रहने वाली है दोस्तों। दोस्तों आपके कितने मार्क्स बनते हैं कैटेगरी को मेंशन करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा दोस्तों। उस पर हम चर्चा अवश्य करेंगे कि आपका सिलेक्शन होने की कितनी संभावना बनी हुई है। इससे संबंधित, इस एग्जाम से संबंधित कोई भी आपका अगर डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, रिकमेंड कर रिप्लाई मैं जरूर करूँगा, मेरा प्रॉमिस आपसे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा और RS NOTES channel को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए रोचक तथ्यों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।